Good morning friends, welcome back to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, ये व्लॉग है ट्यूसडे का और अभी जो है टाइम हो रहा है सुबह के नौ और यहाँ पर मैं नहा धोकर आ गई थी किचन में और यहाँ पर मैंने जो बथुआ था वो बॉयल होने के लिए रखा था, तो वो बॉयल हो गया था, तो बस वो मैंने निकाल कर रख दिया है ठंडा होने के लिए। और अब मैं रख रही हूँ यहाँ पर आलू बॉयल होने के लिए, क्योंकि आज मैं लंच में बनाने वाली हूँ अपने हस्बैंड की फेवरेट bathuakipuri aloomatarkisabji, साथ में gajarka raita। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चाय बन रही है मेरे लिए, क्योंकि अभी तक मैंने चाय नहीं पी है। असल में आज सुबह जो है बाबू को ले जानी थी लंच में मैगी, तो उसके लिए मैंने मैगी बना दी थी और फिर उसको जो है स्कूल भेज दिया था। तो ऑटो वाले भैया गेट पर ही आ गए थे, क्योंकि जैसा कि आपको मैंने मंडे के व्लॉग में बताया था कि हस्बैंड लखनऊ गए थे, तो वो नाइट में जो है तीन बजे लौट कर आए थे, तो वो अभी भी सो रहे हैं और साथ में अभी भी सो रहा है। तो फिर बाबू को जो है स्कूल भेजने के बाद मेरे पास कोई काम नहीं था, तो इतने में जो है मैंने अपनी क्लीनिंग कर ली थी और उसके बाद फिर मैं नहा आई थी और अब मैं बना रही हूँ यहाँ पर लंच। तो यहाँ पर जो चाय थी मेरी हो गई थी और मैंने आलू बॉयल होने के लिए रख दिए थे और बथुआ भी यहाँ पर ठंडा हो गया था। तो अब हम पूड़ी के लिए और जो चीज़ें हैं वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है अदरक, लहसुन और कुछ हरी मिर्च। तो ये सारी चीज़ें हम जो है पीस लेंगे बथुए के साथ ही और इनको जो है हम आटे में डाल के बनाएंगे पूड़ी। तो बथुआ की जो पूड़ी होती हैं बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो यहाँ पर अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया था और थोड़ा अदरक मैंने ले लिया था और लहसुन, हरी मिर्च, और उसको पहले थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया था और उसके बाद डाल लिया है बथुआ। और अब इसमें थोड़ा सा लगभग एक चम्मच के करीब मैंने पानी डाला था और इसको अब हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। कोई भी चीज़ जो है, कोई भी पीसेस वगैरह ना रहें, वरना फिर वो आटे में आएंगे तो पूड़ी बनाने में जो दिक्कत होगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ़ाइन पेस्ट बनकर हो गया है तैयार। और यहाँ पर जो आलू थे वो मैंने चेक किए थे, तो आलू सही से जो है बॉईल नहीं हुए थे, क्योंकि ये छोटा कुकर है और इसमें बहुत जल्दी जल्दी सीटी आ जाती हैं, तो इसमें जो है थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ी सीटी जो है ज़्यादा लग जाती हैं। तो आलू मैंने फिर से रख दिए हैं बॉईल होने के लिए और जब तक आलू बॉईल होते हैं तब तक यहाँ हम पूड़ियों के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आटा छान लेती हूँ और उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया है बथुआ, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन सभी चीज़ों का, वो हम डालेंगे। साथ में मैंने थोड़ा सा नमक डाल लिया है और थोड़ा रिफाइंड ऑयल डाल लिया है क्योंकि पूड़ी बनाने वाले हैं। तो पूड़ी के आटे में थोड़ा रिफाइंड ऑयल डाल लेते हैं तो पूड़ी काफ़ी अच्छी बनती हैं। नमक से जो है टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आ जाता है। तो हमने पहले आटे को थोड़ा ऐसे ही हाथों से मिक्स कर लिया है और उसके बाद ये पेस्ट है ये डालेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, कहीं ऐसा ना हो पेस्ट ज़्यादा हो जाए तो आटा जो है गीला हो जाए। तो मैंने जो है थोड़ा थोड़ा करके डाला था, मिक्स करती जा रही थी और जो पेस्ट था उसको ऐड करती जा रही थी। तो हमारा जो पूरा पेस्ट था वो डल गया था क्योंकि बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं था और बथुआ वैसे भी बॉईल होने के बाद थोड़ा सा ही रह जाता है। और पानी मैंने डाला नहीं था, उतना ही पानी डाला था जितने में बथुआ जो है बॉयल हो जाए। तो यहाँ पर सारा बथुआ हमने डाल लिया था। फिर हमने उसी जार में जो है थोड़ा पानी डालकर जो है आटे को अच्छे से हम गूँथ लेंगे, जिससे कि जो हमारा जार है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। जो भी उसमें थोड़ा बहुत बथुआ लगा हुआ था वो सब जो है निकल आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आटा था वो हमारा आ, हमने गूँथ कर कर दिया है तैयार। और पूड़ियों का आटा थोड़ा सा टाइट ही रखा जाता है और वैसे भी बथुआ डला हुआ है तो थोड़ी देर में जो है ये पानी भी छोड़ता है, तो इस वजह से थोड़ा मैंने टाइट रखा था। आटा गूँथ कर रख दिया है और यहाँ पर अब मैंने ले लिया है प्याज, टमाटर और हरी मिर्च सब्जी के लिए। तो जब तक आलू बॉयल हो रहे हैं तब तक हम ये भी तैयार कर लेते हैं। वैसे गैस तो बंद कर दिया है, बस विसल निकल जाए फिर हम आलू को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च सारी चीज़ें हमने काट ली हैं और अदरक भी लिया है, वो हमने पहले ही ग्रेट कर कर जो है निकाल लिया था जब हमने पराठा सॉरी पूड़ी के लिए बनाया था। तो यहाँ पर थोड़ा विसल रह गई थी तो मैंने जो है वो भी निकाल ली है और आलू अब हमारे अच्छे से बॉईल हो गए हैं और काफ़ी सारी जो है सीटी लग गई थी तब जो है आलू बॉईल हो पाए थे। तो आलूओं को भी हम छील लेते हैं और आलू की सब्ज़ी में आलू फोड़ कर बनाने वाली हूँ। इस तरह से आलू बॉईल कर कर और फोड़ कर जब उसकी सब्ज़ी बनाते हैं ना तो काफ़ी अच्छी लगती है पूड़ी वगैरह के साथ और वैसे भी अच्छी लगती है। और साथ में मैं मटर भी ऐड कर दूँगी क्योंकि मटर का सीज़न है तो मटर तो जो है ज़रूरी है भाई, मटर के बिना तो काम चलना नहीं है, स्पेशली मेरे हस्बैंड का। और आज तो उन्हीं की फेवरेट सारी चीज़ें बन रही हैं तो फिर जो है उनकी पसंद का ध्यान रखना तो ज़रूरी है। असल में कल जो है सारा दिन वो घूमे फिरे, इतना ठंड में जो है भागे और जो है नाइट में तीन बजे लौट कर आए थे, तो सोचा कि कुछ ऐसा बनाया जाए जो उन्हें काफ़ी पसंद हो, जिससे कि वो भी खुश हो जाएं। तो बथुआ रखा ही हुआ था तो सोचा क्यों ना उनकी जो है पसंदीदा bathuakipuri बनाई जाए और aloomatarkisabji साथ में gajarkaraita। तो बस यही सोचकर जो है आज का लंच मैं तैयार कर रही हूँ अपने हस्बैंड की खुशी के लिए। और काफ़ी अच्छा लगता है जब अपनों की खुशी के लिए कुछ करते हैं तो। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने कुकर जिसमें हमने आलू बॉईल किए थे, उसी में हमने ऑयल डालकर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च सारी चीज़ों को पका लिया था और उसके बाद फिर हमने मसाले ऐड कर दिए हैं। साथ में मटर और आलू जो बॉईल करके मैश किए थे, वो भी हमने ऐड कर दिए हैं। और इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम डाल देते हैं पानी, जितना हमें ग्रेवी रखनी है उतना। तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखने वाली हूँ, थोड़ा गाढ़ी गाढ़ी सी ही सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो सब्ज़ी मैंने रख दी है बनने के लिए और सीटी नहीं लगाऊँगी, कुकर जो है खोल कर ही मैं बनाने वाली हूँ, तभी जो है अच्छी बनती है। यहाँ पर मैं ले ली है एक गाजर और इसको हम छील कर ग्रेट कर लेंगे रायते के लिए। तो गाजर का रायता बनने वाला है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर जो गाजर का, गाजर थी वो मैंने ग्रेट कर ली थी। यहाँ पर सब्ज़ी देख सकते हैं आप, सब्ज़ी भी हमारी हो गई है बनकर तैयार। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा जो कसूरी मेथी है वो, क्योंकि धनिया जो है ख़त्म हो गई थी और कल हस्बैंड थे नहीं जो मंगाती तो इस वजह से धनिया की जगह डाल दी है कसूरी मेथी, थोड़ा सा डाल दिया है गरम मसाला और मिक्स कर कर हटा दिया है और रख दी है हमने कढ़ाई और इसमें डाल लिया है थोड़ा सा ऑयल। इसमें हम जो गाजर है उसको थोड़ा सा इसमें फ्राई करेंगे। तो मोस्टली जो लोग होते हैं वो गाजर को बॉईल कर कर गाजर का हलवा बनाते हैं, बट उस तरह से जो है मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि बॉईल करने से उसके पानी में सारा जो है उसका जो भी न्यूट्रिशंस होते हैं वो निकल जाते हैं। और जब हम कच्ची गाजर खा सकते हैं तो थोड़ा इस तरह से क्रंची क्रंची गाजर खा लेंगे तो क्या दिक्कत है। तो थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया था तो आधी ये कुक हो गई थी और थोड़ा इसमें क्रंचीपन था, इससे जो है रायता बहुत ही टेस्टी लगता है। तो गाजर मैंने मिक्स कर ली है दही में और उसके बाद गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और नमक डाल दिया था और उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब जो है हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल लिया था, ज़ीरा डाल दिया है, हींग डाल दी है और इसको अच्छे से चटकने देंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमारा तड़का भी हो गया है तैयार। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम रायता बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर बनाइएगा अगर आपने नहीं बनाया है अभी तक तो। तो अब हम यहाँ पर जो अपनी पूड़ी है वो बना लेते हैं। इतने में हस्बैंड भी जाग गए थे और अभी लगभग जो है साढ़े दस पौने ग्यारह का टाइम हो रहा था, तब कहीं जाकर हस्बैंड जागे थे और मैंने भी नहीं जगाया था क्योंकि इतने लेट आए थे, तो फिर जो है सोने दिया था। तो उनको चाय देने के बाद अब मैं जल्दी से पूड़ी बना लेती हूँ। और फ्रेंड्स कल यहाँ कल जो है व्लॉग नहीं आ पाया था तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि कल क्या हुआ था कि कल मेरा जो नेट था वो हो गया था ख़त्म और मुझे मॉर्निंग में पता ही नहीं चला, क्योंकि नाइट में मैं अभी के जो है वाईफाई से कनेक्ट कर कर जो है वीडियोस वगैरह देखती हूँ, नाइट में जो भी थोड़ा बहुत फ़ोन देखती हूँ तो वही कनेक्ट था। तो सुबह मैंने उसी से जो है थोड़ा बहुत अपने जो कमेंट्स वगैरह थे वो चेक कर लिए थे और उसके बाद फिर हस्बैंड जो है चले गए थे ऑफिस और फिर जो है मैं उनके पास कॉल भी नहीं कर सकती थी क्योंकि नेट ख़त्म हो जाता है तो कॉल भी बंद हो जाती है, तो इस वजह से मैं अपना नेट नहीं डलवा पाई। इसी वजह से कल ना ही कोई वीडियो आ पाया और ना ही जो है मैं आपके किसी कमेंट्स का रिप्लाई कर पाई। तो कल यही व्लॉग जो है आने वाला था बट इसी वजह से नहीं आ पाया, तो उसके लिए सॉरी।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी गर्मा गर्म एकदम bathuakipuri बनकर हो गई हैं तैयार और बहुत ही टेस्टी लगती हैं, एकदम मसालेदार। आपने ज़रूर खाई होंगी और नहीं खाई हैं तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देख सकते हैं हमारी थाली हो गई है रेडी, जिसमें है bathuakipuri, gajarkaraita और aloomatarkisabji, साथ में गाजर का सैलेड। और अब यहाँ पर हम कर लेते हैं अपनी क्लीनिंग। हस्बैंड बाहर बैठ गए हैं थोड़ा, और इतने में अभी यहाँ पर देख सकते हैं खेल रहा है, मैंने उसे पूड़ी दे दी थी। और ये अब बेडशीट आप देख सकते हैं मैंने नुमाइश हॉल में शेयर की थी, ये मैं नुमाइश से लेकर आई थी और काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी मोटी भी है। तो जो है बिछाने के बाद सच में काफ़ी अच्छा लग रहा था और लेटे थे तब भी बहुत ही अच्छा लग रहा था, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट, एकदम गरम गरम। And thank you so much, आप सभी ने ही जो है मुझे सजेस्ट किया था ये वुलन बेडशीट के लिए, तो जो है मुझे काफ़ी अच्छी लगी, बहुत ही जो है अच्छा लगा। तो चलिए अब जो है बेड हमने सेट कर दिया है और अब थोड़ा डस्टिंग कर लेंगे, झाड़ू वगैरह तो हो ही गया है। तो चलिए इस व्लॉग को करेंगे यहीं पर एंड। आशा करेंगे आपको पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।